झूठा अहंकार हमें जो है बद्ध अवस्था में रखता है। खास करके ये जो पाश्चात्य धर्म है ये हमें पशु प्रवृत्ति के ओर लेकर जाता है। पशु प्रवृत्ति क्या है? आहार जो है खुलेआम करो, निद्रा खुलेआम करो। वो भागवत कक्षा में भी आ जाता है तो खुलेआम सो जाता है। ये पशु प्रवृत्ति है कि ये जो वैदिक संस्कृति है, आप अगर सूक्ष्म रूप से देखोगे, हमारा वैदिक संस्कृति जो है वो आध्यात्मिकता के ओर हमें लेकर जाता है। भले वो भौतिक है पर फिर भी आध्यात्मिकता का ओर लेकर जाता है। वो बहुत सूक्ष्म चीज बताता है। आहार को कभी बद्ध जीवों के सामने नहीं लिया जाएगा, बनाया भी नहीं जाएगा। ये आहार, निद्रा, भय और मैथुन जो है, ये सब बातें छुप के किया जाता है। और खुलेआम क्या किया जाता है? नगर संकीर्तन किया जाता है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। पर ये पशु प्रवृत्ति जो है, पाश्चात्य देश की जो, अ, सभ्यता है, वो खुलेआम आहार करने के लिए सिखाता है। बताइए, पचास साल पहले एक रेस्टोरेंट दिखना मुश्किल था, भोजनालय नाम का कोई चीज ही नहीं था। बताइए, पचास साल पहले कोई भोजनालय नहीं था। कोई भी ब्राह्मण के घर में जाओ, अतिथि देवो भव, उनको पूरा भरपेट खिला देता था। आहार को पब्लिक में नहीं किया जाता है, निद्रा सोना भी पब्लिक में नहीं किया जाता है। बस में सोना, ट्रेन में सोना, भागवत क्लास में सोना, वो तो ठीक है, भागवत क्लास में सोना तो ठीक है, <laughs> क्योंकि वो युक्त हो जाता है, योगा है वो। भगवान के कथा सुनते सुनते सो रहे हैं, वो अच्छी बात है। <laughs> जपा में सो रहे हैं, वो भी अच्छी बात है, जपा योगा है। पर पब्लिक में नहीं सोना चाहिए, पब्लिक में नहीं खाना चाहिए, पब्लिक में जो है मैथुन नहीं करना चाहिए, पब्लिक में जो है रक्षा के मारामारी वगैरह नहीं करना चाहिए। पब्लिक में क्या करना चाहिए? ये पशु लोग करते हैं पब्लिक में लड़ाई, कुत्ता करता है, बिल्ली करता है। कुत्ते को श्राप मिला है द्रौपदी के द्वारा कि वो पब्लिक में मैथुन करेगा। कुत्ता बिल्ली सब पब्लिक में मैथुन करते हैं। कुत्ता बिल्ली जो है, पंछी जो है, पब्लिक में आहार करते हैं। खाओ गली में खाओ खाओ खाओ।
छप्पन भोग। <laughs> तो जिस प्रकार से भगवान को जब भोग लगाया जाता है, उसी प्रकार से भक्तों को भी अपने अलग-अलग जो है भक्तों का भोजनालय या प्रसाद हॉल में लेना चाहिए, पब्लिक के सामने नहीं। भगवान जिस प्रकार से श्रृंगार करते हैं, मनुष्य से भी उम्मीद किया जाता है उसी।